नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है बारा मार्च दिन रविवार खब्रो क्योड बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर अब बिहार के अर्थिस जिलो में खुलेंगे बारत खेलो के लिए सेंटर सीम नितीस नहीं बताया बिहार में सराब बंदी का नया रिकॉर्ट बिहार के सभी परड़न स्थल्ख जुरेंगे फड़िवहन सेवा से बिहार पुलिस के लिए एक तिस मार्च तक रोस्टर क्लियरंस कर भेजा जाएगा प्रस्ताव गिल के सतक से एहंदाबार टेस्ट बढ़ाबरी पर अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की पचीस बड़ी खबरों के ओर विस्तार से MPFX बैंक ने 638 पद पर निकाली भरती अधिसूशना मद्यप्रदीश राज सहकारी बैंक के दोरा ओफिसर ग्रेट पर कुल 638 पदों के लिए रिक्रूट में नोटिफिकेशन जारी किया गया है बता देए कि MP को ओपरेटिव बैंक के ओफिसर ग्रेट पद पर अप्लाई करने के लास्ट डेट 9 अप्रेल 2023 नरधारित की गई है वे कैंडिडेट्स जो इन पद के लिए आविदन करने के इच्छा और योगिता रखते हैं वो MP Apex Bank की ओफिसियल वेबसाइट Apex Bank.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता देए किस रिक्रूट में नोटिफिकेशन में हर पद के लिए सैचनिक योगिता और आयू सीमा अलग-अलग है इनके बारे में डिटेल में जानकारी पाने के लिए आप ओफिसियल वेबसाइट पर दिया नोटिस चेक कर सकते हैं ये वेकंसी इस प्रोवीजनल है जिनकी संखा में बदलाओ किया जा सकता है अब बिहार के 38 जिलों में खुलेंगे 12 खेलों के लिए सेंटर बिहार के युवाओं को खेल के प्रति जागरु किया जा सके और साथ ही यहां के खिलारियों को सही मौका मिल सके इसके लिए खेल प्राधिकरन के डीजी रवंदर संकरन के द्वारा दिगए जानकारी के नुसार बिहार राजे खेल विभाग के द्वारा बिहार में राश्ट्रिय अस्तर के खेल की विवस्था की जाएगी बता दे कि इसके तहत राजे के अरतस जिलों में उन खेलों के लिए ground तयार किया जाएगा जो खेल उस चिले में सबसे जादा खेले जाते है जो कि खेलो इंडिया स्मॉल सेंटर के तौर पर काम करेगा बता दे कि सेंटर में खिलारियों को ट्रेनिंग के समान भी उपलब दिकरवाए जाएंगे और साथ ही वैसे खिलारी जो जिले से चैनित होकर आएंगे उन्हें सेंटर ओफ एक्सलेंस में रखा जाएगा और उन्हें अच्छी ट्रेनिंग भी दी जाएगी मालुम हो कि ऐसे खिलारियों को यहां से अंतराश्टी अस्तर के खेल में हिस्सा लेने का भी मौका मिलेगा इन सब के अलावा यहां खिलारियों को ट्रेनिंग देने के लिए कोच की भी निउक्ती की जाएगी बिहार के सभी परिटन अस्तल जुड़ेंगे परिवहन सेवा से बिहार में परिटन छेत्रों का विकास हो सके इसके लिए सभी जिलों से राजे सरकार के दिशानरदेश के आधार पर रिपोर्ट मांगा गया है ताकि राजी के सभी परिटन अस्थल को परिवहन सेवा से ओक्टूबर महीने तक जोड़ा जा सके बदा दे कि जिला के द्वारा दिये गए रिपोर्ट में उन सभी बातों का जिक्र होगा जिसकी मदसे परिवहन सेवा को विक्सित किया जा सकेगा वहीं परिटन छेत्र को बढ़ावा देने के लिए नीची भागीदारी को बढ़ावा दिया जा सकेगा और साथ इन छेत्रों में बड़ी से लेकर छोटी गारियों तक का परिचालन किया जाएगा बता दे कि परिवहन सेवा के साथ जोड़े जाने पर परड़कों को बिहारी बोत्रेस पिशल में आज हम बात करेंगे कलपना सिंग चिटनस के बारे में कलपना सिंग चिटनस का जन्म आज ही के दिन बोद गया में उनी सो चियासत में हुआ था यह हैं एक इंडो अमेरिकन कवीतरी लेखी का अभीनीता और फिल्म नर्माता है कल्पना सिंग, चिटनिस, बेयर, सोल और हिंदी में तीन कवीताओं के संगरा की लेखी का है इन्होंने 21 साल की उम्र में पहले अपने पहले कवीता संगरा चान का पैवन्द के लिए बिहार भारस सरकार द्वारा दिया जाने वाला प्रतिस्थित बिहार राजसभा पुरुषकार जीता था इन्हें 1988 में बिहार श्री का खिताब से भी नवाजा गया साहित और सिनेमा में उनके योगदान के लिए उन्हें 2014 में राजीव गांधी ग्लोबल एक्सलेंस अवोर्ड भी मिला था और लिवर लिट्रेरी पत्रिका द्वारा ओनर ओफ इस्ट लिट्रेर के लिए उन्हें नामांकित किया गया था कलतना की साहित तक क्रितियां भारतिये उप महादूई यूरोप और उत्री अमेरिका में व्यापक रूप से प्रकासित हुई है वह लाइफ एंड लिजिम्स के निर्माता और संपादक भी है और पर इस फ्रांस में लिवर लिट्रेर के संपाद की बूर्ड में कारे करती है चैंपियन ओफ चेंज डेल्टा रैंकिंग के टॉप पाँच में बिहार के दो जले नितिया योग के दोरा देश के अलप विक्सत 112 आकांची जिलो की चनवरी दो हजार तेज के लिए देश की पांच सर्वस्टरिष्ट आकांची जिलो के लिए चैंपियन ओफ चेंज डेल्टा रैंकिंग जारी की गई है बता दे किस टॉप पांच सर्वस्टरिष्ट आकांची जिलो में दो जिला बिहार का भी शामिल है जिन में खगडिया पहला अस्थान पर तो वही सेख पुड़ा चौथे अस्थान पर है बता दे कि जिन भी जिलो के नाम टॉप पांच में शामिल किये गए हैं उन जिलो में स्वास्ते पोशल सक्षा वीती इस्थिती और आधार हुद समरचना जैसे प्रमुक छेत्रों को विक्सित करने पर ध्यान दिया गया आपके जानकारी के लिए बता दे कि वर्स 2018 में लागू किये गए देश के आकांची जिला कारे किन में बिहार के कुल 12 जिले शामिल थे जिन्हें केंद्र के द्वारा विशेश सहायता दी जाती है उन 12 जिलों में कटिहार, बेगुसराय, शेखपूरा, अरडिया, खगडिया, पूर्णिया, औरंगाबाद, बांका, गया, जमुई, मुझहपरपूर और नवादा जिले की नाम शामिल है बिहार के 5 सीनियर आईएस अफसर 18 दिनों के लिए ट्रेनिंग में जाएंगे मसूरी समार नाले प्रशासन विभाग के दरा अधिसूशना जारी करिया जानकारी दी गई है बिहार के 5 वरिस्ट आईएस अधिकारी 18 दिनों के लिए यानि की 10 अप्रेल से लेकर 28 अप्रेल तक अपनी ट्रेनिंग के लिए लाल बहादूर सासरी अकादमी मसूरी जाएंगे जहां सभी अधिकारियों का अनिवारे सेवा कालीन प्रसिक्षन फेज 5 में होगा इस दोरान इन अधिकारियों के खाली अस्थान पर विवाग के अंदर से ही वैकल्पिक ववस्था कर काम चलाया जाएगा बतारे कि बिहार के जो 5 वरिस्ट अधिकारी मसूरी के लिए ट्रेनिंग में जाने वाले हैं उनमें स्वास्त विवाग के अपर मुख्य सचीव प्रत्य अमरित खान एवं भूतत्व विवाग के अपर मुख्य सचीव हर्जोत कौर बहमारा उद्योग विभा के अपर मुख्य सचीव संदीप पॉंडरिक बिहार विद्याले परिच्छा समीती के अध्यक्ष आनंद किसोर और नर्वाचन विभा के प्रधान सचीव HR श्री निवासर सामिल है सियम नितीज ने बताया बिहार में सराब बंदी का नया रिकॉर्ट पीते दिन मुख्य मंत्रे नितीज कुमार ने बिहार में शुरू किये गए सराब बंदी को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है उन्होंने बताया कि कुछ मामलों को छोड़ कर बिहार में सराब बंदी सफल रहा है उन्होंने बताया कि 36 गर से आई टीम के दोरा उनसे सराब बंदी से जुरी जानकारी ली गए जो कि बिहार के लिए काफी अच्छी बात है। जो कि बिहार के लिए काफी बिहार के लिए काफी अच्छी बात है। जो कि बिहार के लिए काफी बात है। मालम हो कि राजे में नर्मान होने वाले इन 15 आरोबी में से 6 आरोबी के नर्मान को लेकर केंद्र सरकार के दोरा मन्जूरी दी जा चुकी है। बागी बचे 9 आरोबी के रिणमान के लिए केंद्र सरकार से मन्जूरी मिलने का इंतिजार किया जा रहा है। S3 and 2 वारस को लेकर केंद्र ने राजे को दिया यह नर्देश। किया है कि लोग मास्क पहन करीं, घर से बाहर निकले इसके साथ ही उन लोगों को जादा सतरक रहनी का नर्देश दिया गया है जिनकी इम्मूनिटी कमजोर है। इसके अलावा अस्थमा और लंग अन्फेक्शन से ग्रस्त मरीजों, गर्भवती, महिलां और बच्चे, बुजर्गों को भी सतरक रहनी को कहा गया है। बिहार के अनुमंडली अस्पतालों में 50 बिट के भवन का होगा नर्मान। पचास पचास बेडों के लिए भवन का नर्मान करवाया जा रहा है। यहां मंदर बेगु सराय से करी 22 किलो मीटर दूर मंजौल के पास जै मंगलापुर गाउं में इस्थित है। आपको यहां पढ़ा कर काफी अच्छा लागेगा। यहां मंदर कनवर जील के पास में इस्थित है। यहां पढ़ा आपको कनवर जील का सुंदर दृष्य देखने के लिए मिलता है। मंदर के चारों तरफ का द्रिश्य प्राक्रतिक है, मंदर में आपको जै मंगला देवी जी की प्रतीमा के दर्शन करने के लिए मिलते हैं, माता की प्रतीमा बहुत सुंदर है, जै मंगला गड मंदर के बाड़ी में कहा जाता है कि मंदर में विराजमान देवी के प्रतीमा भ पुने वाले फसल का रिपोर्ट में हुआ खुलासा। प्रदेश के इंजलो में बारिस के आसार बिहार में मौसम का मिजास एक बार फिर से बदलने लगा है। प्रदेश के इंजलो में मौसम केंद्र का कहना है कि बंगाल की खारी में कुछ हिस्सों में कम दबाव बनने की कारण राजे में बिजली चमकने के साथ हलकी बारिश की शंभावना है। कहा जा रहा है कि पश्मी विचो 12 मार्च के बास से पश्मी हमाली चेतर में एक्टिव हो सकता है जिसके कारण 12 से 14 मार्च सक एनलाकों में छिटपुट बारिस होनी की संभावना जताई जा रही है। पिहार में इन दिनों दक्षिन के हिस्सों में आसमान में बादल चाही रहरी की संभावना जताई गई है। लेकिन अभी भी उत्तर और पुर्व के जिलो में तापमान में बरहुतरी देखने को मिली है। परेटन मंत्री ची किशन रेडी के द्वारा कही गई है। पिहार पुलिस के लिए 31 मार्स तक रोस्टर क्लियरंस कर भेजा जाएगा प्रस्ताओ। पिहार पुलिस दिवस के मौके पर मुख्य मंत्री के निर्देशों के बाद ग्री विभाग के द्वारा विशेश बैठकर बिहार पुलिस में स्विक्रित पदों पर न्युक्ती की प्रक्रिया में तेजी लाया जा सके। इसके लिए पुलिस मुख्याले के द्वारा एक हफ़ते के भीतर स्विक्रित पदों के विर्ध रोस्टर क्लियरंस का प्रस्ताओं मांगा गया है। इसके साथ ही रोस्टर क्लियरंस के साथ न्यूक्ति के लिए 31 मार्स तक आरक्षी चेन परश्रत को उपलब्द कराने का विनर देज दिया गया की जानकारी के लिए बता दे कि बिहार पुलिस में कुल 75,573 स्विक्रित पदों पर न्यूक्ति की जानी है मालम हो कि पुलिस मुख्यारे दोरा पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो से संपर कर न्यूक्ति पुलिस कर्मियों के लिए राचे से बाहर प्रसिक्षन के लिए आविश्यक कारवाई की जाएगी हज यात्रियों के आवेदन कीते थी इतने दिनों तक के लिए बढ़ी मैं महीने से सुरू होने वाले हज 2030 की यात्रा के लिए आवेदन करने का अंतिम तारिक 10 मार्ज नरधारित किया गया था जिसे अब हज समीती ओफ इंडिया के दोरा बढ़ा कर 20 मार्ज कर दिया गया है यानि कि अब हज पर जाने के एक चुक लोग 20 मार्ज तक आवेदन कर सकते हैं बता दे कि बिहार राजे हज समीती पटना के सगीर एहमत के दोरा दीगे जानकारी के नुसार हज यात्रा पर बिहार से जाने वाले लोगों में अब तक कुल 5,350 से एक चुक हज यात्रियों के दोरा आवेदन किया जा चुका है आपको जानकारी के लिए बता दे कि हज यात्रा 2023 में बिहार के कोटा को बढ़ा कर 12,603 से 14,042 कर दिया गया बता दे कि हज यात्रा पर जाने के लिए आवेदन करने के एक चुक यात्रियों के पास दर्स मार्च या उससे पहले का पासपोर्ट नर्गत होना चाहिए जिसक आपके लिए बता दे कि आयूश मंतराले के दौरा अंतराश्च्य योगदिवस 2023 में दिये जाने वाले पुरुषकार प्रधान मंत्री योगा पुरुषकार 2023 के लिए नामांकन पत्रम मांगे गए हैं मालूम हो कि या पुरुषकार किंद्र सरकार के दौरा योग को बढ़ा देने के उद्धेश से दिया जाता है या पुरुस्कार राश्च्य और अंतर राश्च्य योग दिवस के मौके पर की जाएगी। आपके जानकारी के लिए बता दे के अंतराश्य योग दिवस 21 जुन को मनाया जाता है, इसको लेकर भारत सरकार के दोरा अपनी तयान या शुरू कर दी गई है आज बेगु सराय आएं की भारतिय उलम्पिक संग की अध्यक्ष पिटी उशा आज यानी की 12 मार्च को बेगु सराय के गांधी स्टेडियम में आयोज शांसत खेल महुसव का आखरे दिन है ऐसे में आज जलास तरिये विजटाओं को सम्मानित करने के लिए भारतिय उलम्पिक संग की अध्यक्ष भारत की उरनपरी और क्वीन ओफ ट्रेक पिटी उशा वेगु सराय आने वाली है बता दे कि पिटी उशा के आखमन को लेकर पूरी तयारया कर ली गई है इसतोरान पिटी उशा खिलाडियों के साथ पूरे चार घंटे रहेंगी पतादी किसके साथ ही पिटी उशा बेगुसराय में अस्थापित महापुरुशु की मुर्तियों पर मालयारपन करेंगी और साथ ही सक्ती पीठ जै मंगला गड में पूजा अर्चना तथा बिहार में इकलोते रामसर साइट काबर जील में पनटन के विकास को लेकर नौका ब बिहार के चात्र चात्राओं का रुजान अंधनों दुरस्त सक्षा यानि के डिस्टंस लर्निंग की तरफ खूब बढ़ गया है बतादे कि इस तरह की सक्षा में बिहार के लर्के से जादा बिहार की लर्किया अडमिशन ले रही है आपकी जानकारी के लिए बतादी कि ब 2022 में बढ़कर 71,182 हो गई है वही अगर 2023 की बात करें तो अब तक 2023 में इगनुमे अनमिशन लेने वाले छातरों की संख्या 20,000 हो चुकी है फिलाल इगनुमे नमांकन प्रक्रिया 20 मार्स तक चलेगी वहीं दूसरे राउंड के अनमिशन की प्रक्रिया जुलाई में शुरू होगी इसके बाद अगर एन ओ यू की बात करें तो इस पार उमीद की जारी है कि इस पार नमांकन 30,000 के पार पहुँच जाएगा तेरश्वी यादव CBI के सामने इस कारण से नहीं होंगे पेश एक तरफ जहां सुक्रवार को ईडी के दोरा लगभग 16 घंटे तक बिहार के उपमुखे मंतरी तेरश्वी यादव से पूछताच की गई मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार तेरश्वी यादव ने अपनी पत्नी राजश्वी यादव के स्वास्ते कारणों को देहवाला देते वे CBI के सामने पेस होने से मना किया है कहा जारा है कि सुक्रवार को ईडी के बाड़ा घंटे की पूछताच के बाद गर्वती राजश्वी यादव बीपी की समस्या के कारण बेहोस हो गई थी जिसके बाद उन्हें शुक्रवार शाम को दली के एक नीजी अस्पताल में भरती कराया गया था कि नितीश कुमार को ऐसा लगता है कि वह लालू यादव और कॉंग्रेस का समर्थन पाकर प्रिधान मंतरी बन सकते हैं लेकिन उन्हें यहाँ गलत लगता है उन्होंने कहा कि नितीश कुमार और ललन सिंगी वजह से ही लालू यादव जेल गए और अगर आज लालू कि महागरवंधन की क्या तागत है गिल के शतक से एहमदाबाद टेस्ट बढ़ाबरी पर भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया बॉर्डर गावसकर ट्रॉफी का चौथा और अंतिम टेस्ट मैच ड्रॉ की तरफ बढ़ रहा है मैच के तीसरे दिन भारतिये टीम ने तीन विकेट के नुकसान पर दोसो नवासी रनों पर दन का खेल खत्म किया उयुवा उपनर शुम्मन गिल ने शांदार सतक जरा जबकि विराट कोली 69 रन बना कर क्रीज पर खड़े है तीशरे दिन भारत ने 36 शुने के स्कोर से आगे खेलना शुरू किया कप्तार रोहे शर्मा के रूप में भारत का पहला विकेट गिरा वो 35 रन बना कर आउट हुए नमबर 3 पर बल्ले बाजी करने आये टेस्ट स्पेशलिस्ट चितेश्वर पुजारा 42 रन बना कर LBW हो गये परिशुमन गिल ने अपने करियर का दूसरा टेस्ट सतक जरा गिल ने 235 गिंदों का सामना करते व 291 रन पीछे हैं बिराट कोली 69 रन और रवंदर जड़ेज 16 रन बना कर क्रीस पर मौजूद है से पहले और आउस्ट्रेलिया ने अपनी पहली पारी में उश्मान ख्वाजा और कैमरोन ग्रीन के सतकिये पारीयों की बदालत 480 रन बनाये थे रवी चंदरन अश्वी ने 6 भारत के दियास में आज की तारीक है बहत खास भारत के ततकालिन वाइसराय लॉड मेयू के हत्यारे शेर अली को 1872 में फासी दी गई महत्मा गांधी को यूरूप के बने सामान को खरीदने और बिटिस साषन की मशीनों के साथ काम करने के खिलाफ चलाए जा रहे आंदोलन के लिए 1922 में अंग्रेजों ने गिरफतार कर लिया था महत्मा गांधी ने 1930 में साबर मती आश्रम से डांटी मार्क के शिरवात की भारत सरकार ने 1954 में सहित्य अकादमी का उधगाटन किया मुंबई में 1993 में हुए सिलसलेवार बम धमाकों में 300 लोग मारी गया और सैक्रों से अधिक घायल हो गया 1913 में भारती राजनित अग्या यश्वंत राव चोहान का जन हुआ 1984 में आज ही के दिन को बॉलिवोड शिंगर श्रिया गोसाल का जन हो आज के दिन को ही किंद्री और द्योइक सुरक्षा बल के स्थापना दिवस तिबती महिला विकास दिवस और डांटी कूच दिवस के रूप में मनाया जाता है वालखर में आज हम बात करेंगे पैन इंडिया हेल्प लाइन नमबर के बारे में शुचल मीडिया पर कई सूचना है वारल होती है लेकिन सभी सच हो ये ज़रूरी नहीं ऐसे करेंबे आज हम बात करेंगे पैन इंडिया हेल्प लाइन नमबर के बारे में इस नमबर का प्रियोग पिविन हेल्प लाइन सवा के लिए किया जाता है बॉलिवोड एक्टर सतीश कौसी की मौत में आया नया मोड बॉलिवोड के मशूर अभिनिता और डारेक्टर सतीश कौसी का होली के अगले दिन सुभा 66 साल की उम्र मिदल का दोड़ा पढ़ने से निधन हो गया था जहां सतीश कौसी के अपने होली सलिब्रेशन के लिए रुके थे जिसके बाद अब दिल्ली पुलिस उस सलिब्रेशन में आये महमानों की जांच में जुड़ गई है वीडिया में चल रही खबरों के नुसार इस सलिब्रेशन में एक वॉंटेड बिजनेसमैन भी मौजूद था हाला कि अब तक इस मामले को लेकर पुलिस के दौरा आधिकारिक तोड़ पर कुछ नहीं कहा गया है जिनोंनी हमादरा पूछेगा सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है आपके नुसार मौजुदा स्थि को देखते वे भारत और ऐस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे हैं टेस्ट मैच में क्या परिनाम होगा अब अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताए आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम कबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देख रहे है तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद